क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले स्कोप की। तो स्कोप क्या होता है, जैसे कि हम फंक्शन के अंदर कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो वो वेरिएबल फंक्शन के अंदर ही रहता है, उसे आप बाहर प्रिंट नहीं करा सकते हो विदाउट फंक्शन को कॉल किए हुए। और हम बाहर जो वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे फंक्शन के बाहर वो हम प्रिंट करा सकते हैं। तो जो अंदर फंक्शन के अंदर वेरिएबल डिक्लेयर किया होता है उसे कहते हैं लोकल वेरिएबल, और जो बाहर डिक्लेयर किया होता है उसे कहते हैं ग्लोबल वेरिएबल। तो इसको हम रन करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं और प्रॉपरली समझते हैं। तो क्या है ये, तो जैसे कि मैं डिफाइन फंक्शन क्रिएट करता हूँ और इधर मैं एक इधर मैं कुछ भी पैरामीटर पास नहीं करा रहा हूँ, तो ये भी फंक्शन ये ये प्रॉपरली वर्क करेगा विदाउट पैरामीटर पास किए हुए। जैसे कि a इक्वल टू फाइव ये मैंने ले लिया है, और इसके बाद फिर मैं रिटर्न करा देता हूँ फाइव, जो कि फाइव को, मतलब ए को मैं रिटर्न करा देता हूँ। प्रिंट करता हूँ फंक्शन को, तो ये हमारा फंक्शन प्रॉपरली वर्क करेगा। इसे मैं सेव करता हूँ और रन करके के भी आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे तो मैंने रन किया, आप देख सकते हो ये फाइव हमारा प्रिंट हो गया है। अब समझ लीजिए मुझे ए को प्रिंट करना है, ए इक्वल टू फाइव है, तो इधर मैं प्रिंट लिखता हूँ, बाद में फिर ए लिखता हूँ और इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो हमारा एरर आया जो कि ए is not define, तो ए हमारा डिफाइन है ही नहीं। तो कभी भी आपको ये याद रखना है, जो फंक्शन के अंदर डिफाइन करते हैं उसे कहते हैं लोकल वेरिएबल, और जो फंक्शन के बाहर डिफाइन करते हैं उसे ग्लोबल वेरिएबल। अब मैं इधर ए को एक डिफाइन कर देता हूँ, ए इक्वल टू सेवन में डिफाइन कर देता हूँ, तो इसे कहते हैं ग्लोबल वेरिएबल। तो ये हमारा हो जाएगा ग्लोबल वेरिएबल। अब मैं इसे सेव करता हूँ और रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो सेवन, जो कि हमारा बाहर जो फंक्शन के बाहर जो वेरिएबल है वो हमारा रन हुआ, और जो हमारे फंक्शन के अंदर जो है फाइव वो हमारा इधर प्रिंट हो गया। तो इस तरह वर्क करता है। तो अब समझ लीजिए आपको है ना, इस देख सकते हो ये जो हमारे वेरिएबल है इसे आपको है ना चेंज करना है और इसको यूज़ करना है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो और ये फंक्शन के अंदर जो है उसे भी आप प्रिंट करा सकते हो। तो वो कैसे प्रिंट करा सकते हो, आपको फंक्शन के अंदर क्रिएट करना पड़ेगा। आप देख सकते हो ग्लोबल वेरिएबल, जो ग्लोबल नाम का, बाद में फिर हमें ग्लोबल क्या वेरिएबल है हमारा, ए ग्लोबल वेरिएबल है जो कि बाहर है, इसे मैं अंदर ले लेता हूँ, इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ, तो हमारा आउटपुट अभी सेम आएगा। तो आप देख सकते हो जो पहले आउटपुट आया था सेवन फाइव और अभी भी सेवन फाइव, मतलब हमें प्रिंट क्या कराना, हमें ए जो कि अंदर है वो वाला चाहिए, जो कि मुझे फाइव चाहिए। और इधर आप देख सकते हो फंक्शन एक कॉल हुआ है और इधर हमारा सेकंड वाला आउटपुट जो फाइव फंक्शन वाला आ गया है, पर अभी भी प्रिंट हमारा आउटपुट बाहर वाला आ रहा है। तो ये क्यों आ रहा है, इसका प्रॉब्लम क्या है, इसे मैं कमेंट करता हूँ और आपको मैं बताता हूँ। जैसे आप देख सकते हो प्रिंट कर रहा हूँ तो सबसे पहले हमारा कोड एग्जीक्यूट हुआ ए इक्वल टू सेवन, तो ए के अंदर सेवन जो कि स्टोर हो गया। बाद में हमारा फंक्शन आया, फंक्शन हमारा जो कि क्रिएट हो गया, ये इसने बैकग्राउंड में पाइथन के इंटरप्रेटर ने स्टोर कर दिया। बाद में फिर हमारा प्रिंट ए, तो ये प्रिंट ए मतलब अभी आपको इधर ए सर्च नहीं करेगा, अभी सर्च इधर ए करेगा। इधर सर्च करने के बाद हमारा से सेवन दे देगा, इधर सेवन दे देगा। ये हमारा फंक्शन रन हुआ है पर कॉल नहीं हुआ है, कॉल होएगा तो ही हमारा इधर सेवन आएगा। तो बाद में फिर हमारा ये फंक्शन कॉल हुआ और इधर हमारा आउटपुट सेकंड वाले में फाइव आया, सॉरी इधर फाइव आएगा। तो इसको हमें जैसे कि हमें ये प्रिंट ए हमें फाइव चाहिए, तो इधर आपको फंक्शन को कॉल होने के बाद ए लिखोगे और इसे मैं सेव करूंगा और रन करूंगा तो आप देख सकते हो हमारा दोनों फाइव फाइव आ गया है। तो इधर क्या हो रहा था, हमारा पहले जो ए के अंदर डिफाइन था वो हमारा हो जा रहा था स्टोर ए के अंदर, वो हमारा प्रिंट हो जा रहा था सेवन। आप देख सकते हो जैसे कि इधर ये फंक्शन कॉल हुआ, ये फंक्शन कॉल हुआ तो ये हमारा चेंज कर दिया ग्लोबल वेरिएबल, मतलब ए को फाइव में कन्वर्ट कर दिया और बाद में फिर हमने प्रिंट कराया ए को, तो आप देख सकते हो इधर हमारा फाइव आउटपुट आ गया। तो इस तरह ये वर्क करता है ग्लोबल वेरिएबल और लोकल वेरिएबल। तो ये बहुत ही कम यूज होता है प्रोग्राम में, पर कभी-कभी यूज में आ जाता है। तो मैंने सोचा आपको ये बता दूं, इसे कहते हैं स्कोप। What is scope, मतलब यही होता है। तो आपको समझ में आ गया रहेगा, इसका सोर्स कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये आप प्रैक्टिस करोगे तो ये आपको बेहतर समझ में आएगा। तो जितने भी मैं प्रोग्राम बताता हूँ, पीछे के जितने भी वीडियो आप देखते हो मेरा, तो आप सभी को प्रोग्राम को प्रैक्टिस करते जाइए तो आपको समझ में आता जाएगा। तो इसका सोर्स कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और नेक्स्ट वीडियो में हम और भी चीज़ देखेंगे python के बारे में, तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बेसिक से लेकर Advance Python की playlist की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जाते वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.